This is Sudhir and welcome to our YouTube channel. Today we discuss Sri Lanka और भारत के बीच जो संबंध है उनके बारे में डिस्कस है वो करेंगे बेटा आज हम। पिछली क्लास के अंतर्गत हमने कुछ और जो रिलेशन है वो पढ़े थे इंडिया के, जैसे नेपाल के साथ हमने पढ़ा था, बांग्लादेश के साथ हमने पढ़ा है, पाकिस्तान के साथ हमने पढ़ा है। जो आज हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं श्रीलंका के अंदर हमने पिछली क्लास के अंतर्गत ही पढ़ा था, एक जातीय संघर्ष हुआ था, ठीक है ना, जो आप क्लास टेंथ के अंतर्गत भी हैं, वो Political Science का पहला जो चैप्टर था उसके अंतर्गत था, वो पढ़ चुके थे। अब जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो विवाद है बेटा इनका, ठीक है ना, और कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिन पर विवाद चला हुआ है और कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिन पर इनकी दोनों की सहमति है। सहमति वाले की यदि मैं बात करूं तो दोनों में क्या है, मुक्त व्यापार समझौता हो रहा है, मित्रता संधि है, ठीक है ना, दोनों मुक्त व्यापार जो है वो कर सकते हैं, मित्रता संधि है। श्रीलंका में सुनामी के दौरान के दौरान मदद, कि जब श्रीलंका के अंदर सुनामी है वो आती है तो भारत उसकी क्या है मदद करता है, मतलब आर्थिक मदद भी के लिए भी। श्रीलंका से शांति, श्रीलंका से शांति सेना वापस बुलाना, बुलाया, मतलब श्रीलंका में शांति के लिए जब भारत ने सेना भेजी तो फिर बाद में उसको वापस है वो भी बुला लिया गया। अब कुछ विवाद के कारण पड़ते हैं भारत और श्रीलंका के बीच। पहला है तमिल लोगों का मुद्दा, कि भारत जो भारतीय जो तमिल है उनका पक्ष है वो ले रहा है, तो इसको लेकर भी जो विवाद है दोनों के अंतर्गत वो चला हुआ है। तमिलों द्वारा अलग देश की मांग, तो ये भी एक विवाद का कारण है। लिट्टे का संघर्ष, जो लिट्टे है उसका जो संघर्ष है ये भी एक आपस में क्या बना हुआ है, हमारा विवाद का जो कारण है वो बना हुआ है। उन्नीस नाइनटीन एट्टी सेवन, उन्नीस सौ सतासी में भारतीय सेना भेजा जाना और अंदरूनी मामलों में दखलंदाजी करना, तो ये भी कारण है बेटा। मालदीव हिंद महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है। क्या है मालदीव, क्या है, एक छोटा सा द्वीपीय देश है। मालदीव 1968, 1968 तक सुल्तान सल्तनत रहा था, सल्तनत रहा था। सल्तनत होता क्या है बेटा, सल्तनत की यदि मैं बात करूं तो एक राजा का जो रूल है वो था, ठीक है ना, यहाँ पे राजा रूल करते थे। और 1968 में यह एक गणतंत्र राज्य, गणतंत्र बना और यहाँ की सेना के अध्यक्ष, मतलब शासन की जो अध्यक्षतात्मक जो प्रणाली है उसको अपनाया गया। 2005 के जून महीने में मालदीव की संसद ने, ने द्विसदनीय प्रणाली को अपनाने के पक्ष में मतदान किया। अच्छी बात है। एमडीपी यहाँ की प्रमुख पार्टी है जिसका यहाँ की राजनीति में दबदबा है। तो अब से मालदीव की जो पार्टी है वो पूछेगा एमडीपी इसकी प्रमुख पार्टी है। 2005 के चुनाव में मालदीव में विपक्षी दलों को कानूनी मान्यता है वो भी दे दी गई। 2005 के जो चुनाव हैं उसमें क्या हुआ था कि पहले जून महीने में बहुदलीय जो प्रणाली है उसको अपनाया गया और फिर बाद में उसे कानूनी जो रूप है वो भी दे दिया गया।
अब बात करते हैं मालदीव और भारत के संबंधों के बारे में। ये लास्ट टॉपिक है बेटा आज की क्लास का, और चैप्टर नंबर हमारा जो फोर है वो कंप्लीट है, वो हो जाएगा। फिर हम चैप्टर नंबर फाइव को डिस्कस है वो काफ़ी जल्दी ही करेंगे, और जल्दी ही जो सिलेबस है उसको भी कंप्लीट कराने की कोशिश है वो करी जाएगी। भारत और मालदीव के संबंध। 1988 में भारत, सॉरी, 1988 में श्रीलंका से आए कुछ भाड़े के सैनिकों ने मालदीव पर हमला किया। क्या हुआ? 1988 में श्रीलंका से आए कुछ भाड़े के सैनिकों ने किस पर हमला कर दिया? मालदीव पर हमला कर दिया। तो मालदीव ने भारत से जो मदद है वो मांगी, परंतु मालदीव की रक्षा के लिए सेना भेजी गई। तुरंत तुरंत ही क्या हुआ, मालदीव की रक्षा के लिए भारत ने सेना है वो भेजी। भारत ने मालदीव के आर्थिक विकास और पर्यटन मत्स्य उद्योग में मदद की है। तो मतलब मैं कहूँ कि मालदीव के साथ हमारे जो संबंध हैं वो काफ़ी अच्छे हैं और मैत्रीपूर्वक हैं। बाहर जब श्रीलंका ने एक बार 1988 के अंतर्गत कुछ जो सैनिक हैं श्रीलंका के, उन्होंने मालदीव पे अटैक किया तो भारत ने उसकी जो मदद है वो की है। तो ये था आज का टॉपिक हमारा बेटा, और ये पार्ट नंबर थ्री था आज चैप्टर नंबर फोर का, और ये कंप्लीट हुआ हमारा। यदि आपको कुछ डाउट है तो आप मेरे से कंफर्म है वो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, या फिर आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ, और जो चैप्टर होगा हमारा वो होगा fifth chapter. Thank you and thank you very much बेटा।